ओम श्री सदगुरुदेव भगवान की जय। पहला प्रश्न, मुक्ति क्या है? मुक्ति कैसे प्राप्त हो? संसार में प्रत्येक मनुष्य दुख और अशांति का अनुभव कर रहा है। सब कोई मुक्ति चाहता है, लेकिन यथार्थ प्रक्रिया से अनभिज्ञ होने के कारण, मुक्ति के सही मार्ग पर न चलने के कारण वह मनुष्य मुक्ति से वंचित रह जाता है। तो मुक्ति प्राप्त करने के लिए सर्वप्रथम अनिवार्य है कि एक साधक को साधना का यथार्थ ज्ञान प्राप्त हो। थ्योरेटिकल जो प्रोसेस है वो ज्ञान जो है वो प्राप्त हो। दूसरा, कोई आत्मज्ञानी संत या आत्मज्ञानी संतों का सानिध्य मिल जाए तो वो भी मुक्ति की दिशा में कारगर होता है। तीसरा, साधना और आत्मज्ञानी संत के बाद व्यक्तिगत साधना को निष्ठा के साथ करना होता है। और जो कोई साधक साधना को निष्ठापूर्वक करता है, वो साधक साधना से धीरे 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 मुक्ति की दिशा में आगे बढ़ता है। अब मान लीजिए किसी ने कहा मुझे मुक्ति मिल गई, तो उसकी औपचारिकता क्या है? कैसे ये जाना जाए कि व्यक्ति को मुक्ति मिली? कहने मात्र से तो होता नहीं, वो अनुभूति कैसे हो जिस अवस्था में पहुंच के अनुभव हो कि हम मुक्त हो गए। वास्तव में जब कोई योगी मुक्ति को प्राप्त होता है तो उसकी वृत्तियों का नाश हो जाता है। क्लिष्ट अक्लिष्ट, दैवी आसुरी, सजातीय और विजातीय दोनों प्रकार की भावनाओं का नाश हो जाता है। चित्त का जो स्वरूप है वो बोध मात्र चैतन्य हो जाता है, चित्त चैतन्य हो जाता है। और चित्त के अंतराल में जो कर्म संस्कार है उनका नाश हो जाता है। अविद्या अज्ञान का नाश हो जाता है। राग द्वेष आदि प्रवृत्तियों का नाश हो जाता है।
जो अभिनिवेश है, अभिनिवेश की परिभाषा है कि बचपन से लेकर के आज तक हमने जो भौतिक जगत में कर्म किए, उनकी स्मृतियाँ हमारे चित्त में इकट्ठी हो जाती हैं और वो वृत्तियाँ फिर ध्यान में विघ्न डालती हैं, उन वृत्तियों का भी नाश हो जाना। तो हम कह सकते हैं संस्कार क्षय और निर्वाण। संस्कारों का नाश हो गया और साधक को निर्वाण या मोक्ष की प्राप्ति हो गई। तो मोक्ष प्राप्त होने के बाद चित्त जो है वो विलीन हो जाता है परमात्मा में। परमात्मा कौन है और चित्त क्या है, दो तत्वों को समझना है। चित्त में अनंत चित्त वृत्तियाँ स्थायित्व लेती हैं, वृत्तियों का आना, वृत्तियों का जाना। चित्त वो धरातल है जहाँ वृत्तियाँ आती हैं, वृत्तियाँ जाती हैं। वृत्तियों को उत्पन्न करने में कारण चित्त है। तो उस समस्त वृत्तियों का केंद्र है चित्त, जहाँ से वृत्तियाँ उत्पन्न होती हैं, वृत्तियों का प्रादुर्भाव होता है। और वो चित्त और चित्त वृत्तियाँ दोनों ही पूर्ण रूप से विलय हो जाती हैं साधना से समाधि की अवस्था में। समाधि की अवस्था आ जाने पर योगी को अध्यात्म प्रसादा, वो दृष्टा का अनुभव हो जाता है जो बोध मात्र है, और उसी दृष्टा के अनुभव से योगी परम मुक्त है। दूसरे शब्दों में मुक्ति की परिभाषा है शांति, मुक्ति की परिभाषा है अद्वैत अवस्था को पाना। असल में मुक्ति की प्राप्ति व्यक्तिगत या पदार्थगत या भौतिक नहीं है। मुक्ति मिल जाना मन की ही मुक्त अवस्था है। कोई साधक जब साधना करता है, जब ध्यान योग की क्रियाओं को संपादित करता है, योग की क्रियाओं का अनुष्ठान करता है निष्ठापूर्वक, तो वो धीरे धीरे उसका चित्त शांत होता जाता है, शांत होता जाता है, विलीन होता जाता है और अंत में चित्त के पूर्ण चैतन्य हो जाने को ही मुक्ति कहा ऋषियों ने। तो मुक्ति प्राप्ति के लिए साधना को निष्ठा से करना है। कोई भी मनुष्य पृथ्वी पर कहीं भी जन्मा हो, वो निष्ठा से दीर्घ काल तक साधना करता है तो उसके चित्त की वृत्तियों का नाश, संस्कारों का नाश हो जाता है और वो अभय पद को प्राप्त हो जाता है। परम मुक्ति, परम चैतन्य, परम ज्ञान को उपलब्ध हो जाता है। और मुक्ति मिलने के बाद साधक पुनः बंधनों में नहीं आता है।
बंधन और मुक्ति का जो असली संबंध है वो भौतिक जगत से उतना नहीं है जितना चित्त से, चित्त की वृत्तियों से, प्रवृत्तियों से। जैसी वृत्ति होती है, जैसी प्रवृत्ति होती है, मनुष्य वैसे ही कर्म करने लगता है, वैसे ही कर्म करके मनुष्य संसार में प्रवृत्त होता है। इसलिए चित्त की वृत्तियों का निरोध ही योग है और वृत्तियों के निरोध विलय के बाद स्वरूप में स्थिति मिल जाती है। उसी को शून्य आकाशवत रहनी कहते हैं, मोक्ष की प्राप्ति। ओम।